हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं यूरिक एसिड का इलाज। यूरिक एसिड के लिए हम आपको 16 रामबाण घरेलू उपाय बताएंगे। इससे आपका एक ही हफ्ते में यूरिक एसिड खत्म हो जाएगा। दोस्तों, कुछ वर्ष पहले ये यूरिक एसिड की समस्या बहुत कम लोगों को हुआ करती थी और सबसे बड़ी बात जो उस समय देखने में आती थी कि ये बीमारी पहले नंबर में तो केवल वृद्धावस्था वालों में ही दिखलाई पड़ती थी और दूसरे नंबर में ये बीमारी केवल अमीर, गरिष्ठ भोजन करने वालों और शारीरिक परिश्रम न करने वाले आलसी लोग होते थे जो या अनुवांशिक दोषों वालों को ही होती थी। परंतु आज ये स्थिति आ गई है कि समाज के हर वर्ग, हर आयु और लगभग सभी को पीड़ित करने लगी है ये बीमारी। इस बीमारी में शुरुआती अवस्था में शरीर में जकड़न देखी जाती है, बाद में छोटे जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। कहीं कोहनी में दर्द हो रहा है, कहीं घुटनों में। बात यह है कि हर जगह आपको दर्द महसूस होगा। आलस्य करने पर जब जोड़ों के स्थान में हड्डियां प्रभावित होने लग जाती हैं तो इलाज आपका मुश्किल हो जाता है। इसलिए बेहतर है जब आपको यूरिक एसिड नजर आए तभी से आप इसका उपाय शुरू कर दें ताकि आपको ज्यादा प्रॉब्लम ना बढ़े और आपकी बीमारी ठीक हो जाए। दोस्तों, एलोपैथी में इसके लिए प्रयोग की जाने वाली औषधियां शरीर में गुर्दों, किडनी आदि को काफी नुकसान देती है। यहाँ तक कि शरीर में सारी बीमारियां ही लग जाती हैं। इस बीमारी में घुटनों, एड़ियों और पैरों की उंगलियों, इनमें दर्द होने की सबसे बड़ी वजह यूरिक एसिड का बढ़ना है। इस बीमारी को गठिया या फिर gout भी कहते हैं। इस बीमारी का उपचार दोस्तों आरंभ में ही सही समय पर किया जाना चाहिए। अगर आरंभ में सही समय पर इसका इलाज किया जाए तो व्यक्ति की इतनी दुर्दशा नहीं होती, बल्कि समय बीत जाने पर ये रोग जड़ जमा कर बैठ जाता है और ठीक भी नहीं होता। दोस्तों, वैसे तो ये समस्या 40 साल से ज्यादा उम्र के लोगों में देखी जाती है, लेकिन आजकल 40 साल से कम लोगों की उम्र में भी ये बीमारी हो जाती है। दोस्तों, इसको ठीक करने के लिए आपको हर रोज खाने में ऐसा भोजन करना चाहिए जिससे शरीर में पाचन के दौरान आवश्यकता से अधिक प्यूरिन ना बने, क्योंकि प्यूरिन के टूटने से शरीर में यूरिक एसिड बढ़ता है। ये बात भी सही है कि जो खून गुर्दों के पास पहुंचता है उस खून में से फालतू और बेकार तत्वों को छानकर हमारे गुर्दे उन्हें पेशाब के द्वारा शरीर से बाहर निकाल देते हैं। परंतु जब किन्हीं कारणों से ये प्यूरिन टूटकर टुकड़ों के रूप में खून के साथ गुर्दों के पास पहुंचते हैं, तब हमारे शरीर में गुर्दे होते हैं जो इनको खून में से छानकर पेशाब के रूप में शरीर से बाहर नहीं निकाल पाता और ये टुकड़े शरीर के अंदर क्रिस्टल के रूप में जमा होने लगते हैं। बॉडी में इसका लेवल बढ़ने से ये परेशानी का कारण बन जाता है और इसके बाद जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है। घुटनों, एड़ियों और पैरों की उंगलियों में दर्द रहने लग जाता है। हम में से अधिकांश लोगों को तो इस बीमारी के लक्षण ही मालूम नहीं होते। मोटापे की वजह से शरीर में प्यूरिन जल्दी टूटता है, जिससे यूरिक एसिड ज्यादा बनने लगता है। इसलिए आप अपना वजन भी बढ़ने ना दें। वजन कम करने के लिए डाइटिंग ना करके सही और शुद्ध भोजन करें। प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन बंद कर दें। साग, पालक जैसे पदार्थ भी नहीं लेने चाहिए। यूरिक एसिड में विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थ खाएं। इसके अलावा आप ये हम आपको 16 घरेलू उपाय बताएंगे, इनको अपनाकर आप इसकी छुट्टी कर सकते हैं। दोस्तों, इनमें से आप कोई भी एक उपाय कर सकते हैं जो आपको ठीक लगे। पहला उपाय, आलू का छिलके सहित एक कप रस निकाल लें। इसमें एक कप गुनगुना पानी मिलाकर सुबह खाली पेट पीना शुरू कर दीजिए। कुछ ही दिनों में क्या होगा, आपका यूरिक एसिड सही हो जाएगा। दूसरा उपाय दोस्तों, अगर आपको यूरिक एसिड बढ़ना स्टार्ट हो गया है तो आपने इसमें छाछ का सेवन करना है। छाछ यानी लस्सी, जितना आप लस्सी का सेवन करेंगे उतना ही आपका यूरिक एसिड ठीक होता जाएगा। लेकिन आपने लस्सी का सेवन रात को नहीं करना है, दिन में या फिर सुबह ले सकते हैं। तीसरा, सुबह गर्म पानी जरूर पिए। ये जोड़ों के दर्द और यूरिक एसिड में बहुत लाभ देता है। इससे क्या होगा, आपका मूत्र अधिक आएगा और शरीर से जो विषैले तत्व है वो बाहर निकल जाएंगे, तो आपका यूरिक एसिड धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। चौथा उपाय, लहसुन का रस दो चम्मच निकालकर शहद मिलाकर सेवन करने से आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा। पांचवा उपाय, सेब में मोलिक एसिड होता है जो खून के साथ मिलकर एल्कलाइन कार्बोनेट बनाता है। ये खून में जमे यूरिक एसिड के प्रभाव को खत्म करके मल और मूत्र द्वारा यूरिक एसिड को बाहर निकाल देता है। इससे arthritis, गठिया और गुर्दे के रोगों में आपको बहुत फायदा मिलेगा। छठा उपाय, एलोवेरा जूस का इस्तेमाल करें। एलोवेरा जूस में आप आंवले का रस भी मिला सकते हैं। इन दोनों के रस को अगर मिलाकर पीते हैं तो आपको बेहद आराम मिलेगा। सातवां उपाय, हर रोज खाने से पहले तीन अखरोट जरूर खाएं। आठवां उपाय, एक चम्मच अश्वगंधा पाउडर में एक चम्मच शहद मिलाकर एक गिलास गुनगुने दूध के साथ जरूर पिएं। आप इसका सेवन रात को कर सकते हैं। नौवां उपाय, नारियल पानी हर रोज पिए। अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप नारियल का पानी भी पी सकते हैं, इससे भी आपका यूरिक एसिड बाहर निकल जाएगा। दसवां उपाय, खाना खाने के आधे घंटे के बाद एक चम्मच अलसी के बीज चबा चबा कर खाएं, इससे आपका यूरिक एसिड ठीक हो जाएगा। ग्यारहवां उपाय, बथुए का जूस खाली पेट पिए। बथुए का जूस पीकर दो घंटे तक कुछ भी खाए पिए नहीं, ये आप किसी भी टाइम ले सकते हैं। बारहवां उपाय, अजवाइन भी शरीर में हाई यूरिक एसिड को कम करने की अच्छी दवा है, इसलिए भोजन पकाने में आप अजवाइन का इस्तेमाल करें। आप इसकी ऐसे फंकी भी ले सकते हैं। तेरहवां उपाय, हर रोज दो चम्मच सेब का सिरका एक गिलास पानी में मिलाकर दिन में तीन बार पिएं, आपको लाभ जरूर मिलेगा। चौदहवां उपाय, सेब, गाजर और चुकंदर का जूस हर रोज पीने से जो बॉडी का पीएच लेवल होता है वो बढ़ जाता है और यूरिक एसिड कम हो जाता है, तो इससे भी आपका यूरिक एसिड कम हो जाएगा। पंद्रहवां उपाय, एक मध्यम आकार का कच्चा पपीता ले लें, उसे काट कर छोटे छोटे टुकड़े कर लें, बीजों को हटा दें। इसमें से कटे हुए पपीते को दो लीटर पानी में पाँच मिनट के लिए उबाल लें। इस उबले हुए पानी को ठंडा करके छान लें और इसे दिन में चाय की तरह दो से तीन बार पिएं, आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। सोलहवां उपाय, नींबू पानी जरूर पिएं।
ये बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है और क्रिस्टल को घोलकर बाहर निकाल देता है। इस तरीके से दोस्तों आपका जो यूरिक एसिड वो कंट्रोल में आ जाएगा। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ उपाय और भी हैं जो हम आपको बताना चाहते हैं। आप अपने भोजन में जो कुकिंग ऑयल यूज करते हैं वो सरसों या ऑलिव ऑयल का ही प्रयोग करें। हाई फाइबर वाली डाइट ना लें। अगर लौकी का मौसम हो तो सुबह खाली पेट घिया यानी लौकी का जूस निकालकर इसके एक गिलास जूस में पाँच पाँच पत्ते तुलसी और पुदीने के भी डाल लें। अब इसमें थोड़ा सेंधा नमक मिला लें अपने टेस्ट के अनुसार और इसको नियमित पिएं कम से कम 30 से 90 दिन तक। ध्यान रहे कि लौकी कड़वी ना हो, नहीं तो ये फायदे की जगह आपको नुकसान कर देगी। लौकी को हल्का सा काट कर पहले टेस्ट कर ले, अगर वो कड़वी नहीं है तभी इसका जूस बनाएं। रात को सोते समय डेढ़ गिलास साधारण पानी में अर्जुन की छाल का चूर्ण एक चम्मच और थोड़ी सी दालचीनी का पाउडर डालकर चाय की तरह से पकाएं और थोड़ा पकने पर छान कर निचोड़ कर पी लें। ये भी आपको 30 से 90 दिन तक करना है, आपको बहुत जल्दी आराम मिलने लगेगा। दोस्तों आप इसमें चौप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चौप चीनी ये आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर इजीली मिल जाएगा। चौप चीनी का चूर्ण आपने आधा आधा चम्मच सवेरे खाली पेट और रात को सोने के समय पानी से लेने पर कुछ दिनों में यूरिक एसिड आपका खत्म हो जाएगा। दिन में कम से कम तीन से पाँच लीटर पानी का सेवन जरूर करें। पानी की पर्याप्त मात्रा से शरीर का यूरिक एसिड पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाएगा, इसलिए थोड़ी थोड़ी देर के बाद पानी जरूर पीते रहें। पानी इसमें बहुत ही रामबाण औषधि है। दोस्तों आप इनमें से कोई भी एक उपाय कर सकते हैं, इससे आपको फायदा ही मिलेगा। दोस्तों यूरिक एसिड का जब आप इलाज कर रहे हैं तो आपने इसमें परहेज भी करना है। परहेज में हम आपको बताते हैं कि आपको क्या क्या नहीं खाना है। दोस्तों डिब्बा बंद फूड खाने से आप बचें। डिब्बे में जो बंद होकर आती है चीजें बाहर से, वो आप बिल्कुल भी सेवन ना करें। और शराब, बियर, इनसे भी आपको परहेज करना है। पैनकेक, केक, पेस्ट्री जैसी चीजें भी ना खाएं। आपने दही, चावल, अचार, ड्राई फ्रूट, दाल का प्रयोग भी नहीं करना है। सबसे बड़ी बात, खाना खाते समय पानी ना पिएं। पानी खाने से डेढ़ घंटा पहले या फिर बाद में ही पिएं। दोस्तों रात को सोते समय दूध या दाल का सेवन बिल्कुल ना करें। Fast food, cold drink, packaged food, अंडा, मांस, मछली, शराब, धूम्रपान ये सब बंद कर दें। दोस्तों इनसे आपकी यूरिक एसिड की समस्या भी कंट्रोल होगी, हार्ट की कोई भी समस्या आपको नहीं होगी, जोड़ों के दर्द की समस्या भी आपकी ठीक हो जाएगी, हाई ब्लड प्रेशर की समस्या भी आपको ठीक हो जाएगी। तो जब हमें इतने सारे फायदे मिलते हैं इन बातों को छोड़कर, इन चीजों को छोड़कर, तो हम क्यों ना इनको छोड़ दें और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है वो भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।